नमस्कार TCH पर मैं आशोक कुमार पांडे और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है सिनेमा पर हम बहुत कम बात करते हैं क्योंकि बात करने लाइक सिनेमा अब हिंदुस्तान में या तो बनती नहीं है जिसका उपयोग किया जाता है एक पार्टी द्वारा एक सक्ता द्वारा अपना हिस्टोरिकल सारा का सारा जो उनका परसेप्शन है उसको लगातार फैलाने का फिल्मों का नाम मैं नहीं लेने जा रहा बहुत सारी फील्मे आई हैं जितना मैं जानता हूं उससे ज्यादा आप लोग जानते हैं क्योंकि फील्मे में बहुत कम देखने। इस बीच में प्राइम पर एक फिल्म आई ऐ वतन मेरे वतन और संयोग से उसके जो राइटर थे दाराब सहब उनको मैं पहले से जानता था तो उस इंटरेस्ट में मैं वो फिल्म देखने गया क्योंकि हिस्टरी पर जब कोई फिल्म आती है तो इस्पेशल इंटरेस्ट होता ही है और इतनी शांदार वो फिल्म लगी तकरीबन दो घंटे की वो फिल्म और एक बार में बैठ किया पूरा देख जाते हैं कि लगा कि इस फिल्म को तो हाल में होना चाहिए था लेकिन फिल्में हाल में कैसे जाती हैं कैसे नहीं जाती हैं उसको भी डिसकस करने का कोई मतलब नहीं है आज हमने फिल्म के डिरेक्टर करणन साब को और राइटर दराव फारुकी साब को आमंत्रित किया है कि जरा इस फिल्म के बारे में बात की जाए आप दोनों लों को नमस्कार बहुत शुक्रिया हमारे साथ हमारे शो में आने के लिए दराव भाई आप से बात शुरू करते हैं हाला कि ये बड़ा क्लीशे टाइप का क्वेस्टन है कैसे सूजी वाला लेकिन फिर भी इतने सारे करेक्टर्स हैं हमारी आजादी की जो लड़ाई है मैं अक्सर मजाग में दोस्तों से कहता रहता हूँ कि आजादी की लड़ाई में हमारे इतने करेक्टर हैं, positive, negative, उल्जे हुए, psychological, हर तरह के करेक्टर मिल जाएंगे, पता नहीं क्यों हमारे फिल्म के लोग उन करेक्टर के ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन इतने करेक्टर के बीच में आपको उशा महता का करेक्टर कैसे सुझा जिनकी चर्चा एक जमाने में तो बहुत थी, लेकिन आज लोग लगभग उनका नाम भूल चुके हैं प्रेजेंट के उपर हैं, जो आज की दुनिया में हमसी रहे हैं उसके उपर, तो हमें सबसे बड़ी चीज यह थी कि हमें ऐसा नगा के, खास्तों से मैं और करनल जेब अकसर आपस में बात करते थे, हम दोनों को अकसर ऐसा लगा के, शायद एक अजीब सी लब्स थोड़ा हमें की बढ़े से आज हम आदाब हैं, हमें हमारी जनरेशन को आने वाली यह लगने लगा है कि एक दिन अंग्रेज बस उठे सुभह साथ बज़े और उने डिसाइड किया कि हम चले जाते हैं, जो सालों की हमारी freedom struggle रही है, और खास्तों से कुर्बानिया रही हैं, लोगों की जिन्दगियां तबाह हो गए हैं, बर्बाद हो गए हैं, लोगों ने अपनी जाने दे दी हैं, हम उसको कहीं न कहीं दरके नार करके हैं, और आगे बढ़ने की कोशिश करें, तो एक तो यह था है, उसके बाद एक बहुत खुशूरत चीज थी वो यह थी, कि इसकी feminist जो इनकलाब किया, जिसने उन्हें रोपनी दीगोसिश की आजादी के लिए, यह अपने आपने एक बहुत ही खुशूरत चीज थी उसकरदार के बारे में, और फिर सामने डेविड और गूलियाट का जैसे हम अंग्रेजी में किस्वगत थे हैं, कहते भी हैं, तो वो एक सिना थोड़ा सा उसको धुन्दला जरूर्ट कर दिया था, जाहे तीन महीने के लिए उसकी आप, तो ऐसी बहुत सारी थीम्स थी, जो कि अपने आप आपके यहां पे जोड़ रही थी, और जो एक फिल्म मेकर के लिए, एक राइटर के लिए, एक सही बात तो यह है, यह तो यह जाने का फैसला लिए, सफर बहुत लंबा था, क्योंकि मैंने 2016 नवंबर की पहली फाइले में, पर हाँ, देखिए अब लोगों को पसंद आ रही है, लोग खुश भी है, तो अपने आप में शायद हमारे पिसमत ही एक्षी थी कि हमें यह बनाने का मौका है, बिल्कुल ऐस कुछ कहा रहे थे प्लीज, मैं थोड़ा सा एड करना चाहता हूँ, दाराब में बड़े विस्तार से इंटर्ड्यूस किया कि हम इस स्टोरी के प्रती आकरशित कैसे हुए, पर मैं दाराब से कहीं बड़ा हूं में, ठीक है, मुझे, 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 बच्च्पन में, कॉलेज में हो, स्कूल में हो, सिविल सोसाइटी में हो, एक आइडियलिस्टिक डिस्कोर्स, आदर्श्वाद, बहुत होता रहता, आदर्श्वादी बातें, सुनने में, कहने में, महौल ऐसा था, बड़, जब समय गुजरता गया, ये आदर्श्वादी बातें, कम होती गई, कम होती गई, वो, मुझे लगा क्या, सोसाइटी आदर्श्वाद से, इतनी दूर हो चुकी है क्या, कि आदर्श्वाद का कोई मतलब ही नहीं है आजकल, it is looked upon as stupid naivete, चीक है, मैं सोशल मीडिया से बिलकुल तालुक नहीं रखता हूँ, इसलिए जो exact, you are so lucky sir, तो इसलिए जो social temperature है, जो social psychology है, उसका exact description, I depend totally on दाराप की, वो summarize करते रहते हैं, now and then what happens, पर उसके जो detailing, nuancing से, मैं बिलकुल वाकिफ नहीं हूँ, पर मुझे ये जरूर लगा, क्योंकि निजी जिन्दगी में भी इतने youngsters के साथ मेरी बातें चलती रहती हैं, और भातों के topics ही कुछ और है, compared to 2030, 40 years ago, तो मुझे इसी लिए लगा, कि एक powerful film, about idealism, is always relevant, क्योंकि idealism के बिना, कभी, इंसाफ, equality, ये सब कभी बढ़ाई नहीं कहीं भी, from early history, तो ये कहानी eternal है, हमेशा प्रेर ना देगी, इसी लिए हम दोनों बहुत आकरशित हुए, अब इसके साथ ही एक सवाल पूछनों, आपको जो सबसे मज़दार इसमें निर्ड़े था, जो मुझे लगा, मतलब राम, राम अनोहर लोहिया के रोल के लिए आपको इमरान हाश्मी कैसे सूचे, इमरान हाश्मी एक एक अगदम अलग तरह की एक्टिंग के लिए, अलग तरह के जोनर के लिए जाने जाते हैं, और इस फिल्म में उशा महता तो हीरो हैं ही, उनके साथ साथ राम अनोहर लोहिया भी हिरो हैं, अगर इस फिल्म में एक बहुत मजबूत करेक्टर किसी का है, जिस पर पूरी फिल्म डिपेंड भी करती है कई जबों पे, तो वो राम अनोहर लोहिया का है, तो आपको इमरान हाश्मी कैसे सुझा है, ऐसा नहीं नगा कि ऐसे एक्टर को लेने पर जिसका बिल्कुल अलग तरह का एक इमेज है, एकदम से पलट जाएगी बात, अब अच्छी बात ये है कि उनकी पर्फॉर्मन्स को यूनिफॉर्म एंड फेंटास्टिक अप्रिसियेशन नहीं नहीं, बहुत शांदार पर्फॉर्मन्स है, मैं उनमें शामिल हूँ, बिल्कुल, तो जो लोग शायद लोहिया जी को मिले भी हैं, पुड़ा बहुत, you know, in the last stages of his life, उनको भी लगा कि कुछ authenticity है इस पर्फॉर्मन्स में, अब इस पर्फॉर्मन्स के लिए जो हार्ड वर्क इमरान ने किया, तोटली उनका ही क्रेडिट है, पर, चूज मैंने इमरान को इसलिए किया, क्योंकि मैंने उनके साथ एक सूपरनैचरल थ्रिलर बनाया है, एक थीडाया, जहां वो मेजिशन थे, और सूपरनैचरल सक्करों में फसते हैं, ठीके, और तब तक ज्यादातर उनकी फिल्में ऐस ही थी, ठीके, जैसे उनका नाम पढ़ गया था, सीरियल किसर, ठीके, और हमारी फिल्म, एक थी डैन में भी वो किस करते हैं, ठीके, कि वो उनका, वो ओडियंस का, उनके फैंस का डिमांड था, कि किस नहीं किया, तो ये इमरान आश्मी जी फिल्मी नहीं है, पर जब मैं उ कंट्रोल्ड एक्टर है, कि इसके साथ तो बेहत इंसाफी हो रही है, और उसका पहला प्रूफ मिला शैंगाई फिल्म में, शैंगाई में उन्होंने फेंटास्टिक परफॉर्मंस दिया है, ठीक है, फेंटास्टिक परफॉर्मंस, और जो मुझे एक थी डायन बनाते बना लगा कि या दिस मैन का पोटेंशिल बहुत है, वो शैंगाई में कन्फर्म हुआ है, और कहीं न कहीं हलके से तरीके से उनका फेस कट खास करके चश्मा पहनाएं, उसके फेशिल हैर निकाल दे, मुझे लगा कि एक हलका सा रिजैंब्लंस भी हो सकता है लोहिया जी के साथ, और जब हमने उनका लुक टेस्ट किया और वो बहुत ही बंबईया आदमी है, बिलकुल, तो उन्होंने कोशिश की, की एक नॉर्थ इंडियन लहजा अपनाएं, बोलने के तरीके में, जिसमें मुझे लगता है, वो काफी हद तक काम्याब हुए, तो उनका जो हाड़ वर के प्रैक्टिस है, जम अब शूटिंग करते थे, शूटिंग का महौल, as you know, बहुत ही केयाटिक होता है, तो उपर नीचे, उपर नीचे सेट में जब लाइटिंग हो रहा है, प्रोड़क्शन डिजाइन जब तयार हो रहा है, तो उपर नीचे, उ उनके साथ जो सारे जूनियर कंपेर टू हिम, बाकी सब जूनियर अक्टर्स हैं, उनका प्रोसेस ही अलग था, तो ये सो बार, दो सो बार, डालोग, शौट के पहले, रहर्स करते हैं, तो उतनी कमिट्मेंट जब इतने माहिर, केपबल अक्टर दिखाते हैं, तो जाहिर है परफॉर्मंस अच्छा ही होगा, और एम वेरी वेरी हैपी, उनके फैन्स भी उनके साथ बहुत खुश हैं, और जो इतने अड्माइरर्स हैं, जो इतने फॉलोवर्स हैं, उनको भी लगा कि लोहिया जी जितने महान नेटा के साथ हमने इंजिस्टिस नहीं किया है, जादी की लड़ाई और कश्मीर मेरे दो ही नशे हैं, दो ही एक्सपर्टीज हैं तो, और फिल्म देखते देखते मैंने आपको मैसेज भी किया था, वो सब आपको पता है, तो हिस्ट्री के साथ जो थोड़ी बहुत छेड़ छाड़ हुई है, और फिल्म के चलते हैं हिस् नहीं जा रहा हूँ, काम है दर्शकों का देखें और खुद जाने, लेकिन वो क्यों करना पड़ा और किस हद तक आपको लगता है कि वो जिस्टिफाइड है, जी, तो मैंने आपको, मैं रिपीट करूआ खुद को, क्योंकि ये बात आपकी और मेरी होचिती है, आपकी ये तो क्योंकि ये बात आपके और मेरे बीच में पहले भी होचिती है, तो मैं रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन एच चीज का हमें अंदाजा हो जाना चाहिए, कि जो भी फिल्म देखने आ रहे हैं वो फिक्शन देखने आ रहे हैं, वो रियालिटी नहीं देखने आ रहे हैं, बस मुक्तलिफ बात यहां पर ये है, कि जो भी हम पिक्चर में दिखाने बाले हैं, वो फिक्शन कोशिश कर रहा है ज़्यादा से ज़्यादा रियालिटी बने चाहिए, वो कभी भी अपने आपको रियालिटी बताने की कोशिश नहीं करता है, और हमारी जो सबसे ज़्या लेकिन ये बात ओडियंस को समझ देनी चाहिए कि फिल्म हमेशा फिल्म है मतलब उसके अंदर exaggeration एक टूल है बाकाइदा और ये आज से नहीं है मतलब अगर आप poetics पड़ेंगे तो roman जमाने से ये defined है कि fiction के कुछ पहलू है जिनके अंदर आपको सारी चीज़े टिक मार्ट करने पड़ती है एक जो चीज हमने और ये बात क्यों कि मैं आपसे पहले भी कर सुका हूँ आप मुझे नहीं दर्शकों से बात कर रहे हैं जी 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 तो एक जो चीज है वो ये है कि हमने कुछ चीजों को बदला है लेकिन हमने spirit को कभी भी नहीं हमने कभी भी खयाल के साथ छेड़ चाड़ नहीं की एक जाम हमारे उपड़ ये है कि ये प्रोपगांडा फिल्म है तो अगर ये प्रोपगांडा फिल्म होती तो 1942 का जमाना था हमें पता है कौन क्या कर रहा था उस दमाले में हमने अगर किसी के कपड़े उतारने होते और हमें किसी को जलील करना होता तो हमारे पास बहुत मुखा था हमने किसी के साथ कुस नहीं किया हमने उनको mention भी नहीं किया जिन लोगों ने जो काम किये थे हमने सिर्फ अपनी कहानी कियों क्यों क्यों है हमारी मैं और मैं कम से में नहीं कह रहा हूं और огодिस बात कोनन के लिए लिया भी नहीं दो है मैं अस बात को मंता हूं कि मैं इस बात को मानता हूं मैंने उस बात को question भी किया है जब violence हो रही है तो उशा जाके लोहिया जी से पूछती है कि कहीं हम गांधी जी के सिद्धान्तों से दूर तो नहीं हो रहे हैं और वहां पे जवाब देते हैं कि सही और सक्ते में फार्ख होता है और सही है लेकिन गांधी चीज सब्सक्राइब और ऐसा नहीं है कि मैंने अपनी अपनी आइडियोजी को भी question में किया है तो वहां पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो की मुझे बहुत छोटे में कहनी पड़ेंगी जो की topic बहुत बड़ा था और सबसे बड़ी बात य इसका एक साथ आना है उसके पीछे history है उसके पीछे discussions है बहुत लंबे-लंबे और within there are महां के congress में भी अलग-अलग opinions है अंदर पर हमें वो कहानी नहीं कहनी थी हमें कहानी कहनी थी एक लड़की की हमें कहानी कहनी थी उस लड़की की और उसकी बगावर की जैसी भी थी जित एक winner के तौर पर देखना शुरू करेंगे sports की तरह से अगर उस film को देखेंगे तो नड़की हार जाती है वो arrest हो जाती है उसका radio destroy कर दिया जाता है लेकिन वो उसके बावजूद जीती हमारी कहानी इस बारे हमारी कहानी इस बारे में थी कि जालम से इसलिए नहीं जालम से इस नहीं रड़ा जाता है जो जालम से और हमारी जो protagonist है वो इस बात को प्रूव करती है वो जीती है इस बात को जिसको कि हम गांधी बाज से लेकिदा रहे हैं और इसमें कोई शक्ती बात नहीं है मैं इसमें कोई शर्मिंदा भी नहीं है मेरे लिए यह political ideology थी और मैंने उसको follow किया है अपनी script को मैंने किसी को गाली मूद रखी क्यों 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 क्योंकि जितना भी हम जानते हैं वो य यह जो चीजेए हें यह हमने बहुत बाखाइदा follow करी है हमने किसी के ओपर शॉट नहीं लिया है हमने किसी और को ज्लीम नहीं किया हमने अपनी कहानी कहीन है और उस कहानी को कहनी एं जिस कहानी को हम कहना चाहते थे हमने history को change किया है हालात को चेंज किया हैं कि अगर हम हालात को चेंज नहीं करते न तो बहुत सारे लोग बहुत विलेंडिस नजरा आप दे बहुत ज्यादा क्योंकि वो वजए थी उस जमाने की तो हमने अच्छिडी उन विलेंज को बचाने के लिए संवेर कहानी को थोड़ा बहुत चेंज गई है और उशा महता के बारे में जो लोग नहीं जानते हैं उनको मैं बताओं कि जो आफ्टर लाइफ है उनकी रिहा होने के बाद की आफ्टर लाइफ है वो भी उतनी ही बड़ी है वो पॉलिटिक्स में नहीं गई समासिवा में रही और गांधे इसमित संस्थान जैसे क इतने सारे संस्थान उनने बनाया इनवर्स्टी की प्रोफेसर रही तो अगर ये कहानी उशा महता को दुबारा पढ़ने के लिए भी आपको प्रेदित करती है तो बहुत बड़ी बात है थोड़ा सा दूसरे पहलों पे आता है करनन साब पीरियट फिल्म में देखते हैं हम तो पहले से कह देते हैं कि इस इस इंस्पाइड प्रेरित है उशा मैता और कॉंग्रेस रेडियो के कहानी से फिर भी जस्ट बी शूर हमने काफी सारे इंटरनेशनली अक्लेंड बायो पिक्स को स्टड़ी किया और बायो पिक के जो सबजेक्ट हैं उनके रियल लाइ से फिल्म को कंपेर किया और विदाउट एक्सेप्शन राइटर ने और डिरेक्टर ने क्रियेटिव लिबर्टीज लिये हैं और लेना पड़ता है क्योंकि एक बड़े कांड को समराइज करना पड़ता है दो घंटे के फिल्म में तो आप टू टू लाइफ रहेंगे तो ना वो कहानी सही तरह से दिखा पाएंगे ना उस कहानी का सार दिखा पाएंगे तो इट गोज विद द फॉर्म कि क्रियेटिव लिबर्टीज लेना ही पड़ता है बस बात यह है कि आपको फिडेलिटी टू स्पिरिट मेंटेन करना पड़ेगा विद यॉर फुल कॉंशि ने Ronnie और दाराबने कोशिश किया जितनी इमानदारी से हम यह धार पे चल सकते हैं हम चलेगे जिसे इसको अगर मुझे एगजांपल के साथ कहना हो तो आप यह दिखा सकते हैं कि ठीक है उनका किसी के साथ भी यह दिखा सकते हैं कि उनका एक चोटा सा ब्रेम था उनका माध्यम की अपनी liberty होती है चाहिए अप story लिख रहे हैं या poetry कर रहे हैं या फिर आप फिल्म मना रहे हैं और वो liberty है मैं just चाहता था इसको discuss करना ताकि चीजे अपने clear form में बाहर आ जाए जो सवाल मेरा था और ये सवाल नहीं है जब भी मेरे जैसा आदमी कोई period film देखता है तो उसके आँखे बहुत तेज हो जाती है वो बिलकुल तलाशता है कि कहीं कुछ मिल जाए जिससे मैं कहों देखो ये गरवड़ी थी लेकिन ये एक film ऐसी थी कि इसमें period film के जो शर्ते होती है आपने जबरदस तरीके से निबाहा है चाहे वो गाड़ियों का इस्तिमाल हो इवन भाशा का कई जगा पर मुझे लगा कि भाशा पर काफे research किया गया है उस समय जिस तरह कि हिंदी बोली जाती थी उसका put वीच वीच में आया है बाकी सारा जो एक बंदा है जो टेक्निकल है जिससे रेडियो खरीदती है पार्सी है उसका जो character आपने बिल्ड किया है लेकिन बहुत खुबसूरत character बिल्ड किया है बंबे उस जमाने का जैसे हम लोगों ने पढ़ा है या कासवर पर फोटोग्राप्स होगर है मैं उस जमाने के देखा है बिल्कुल clear लगता है तो ये ये जो काम होता है कितना मुश्किल होता है जस मैं अपने ने जानना चाहत था क्योंकि period फिल्मों को देखते वे मुझे हमेशा लगता है कि हिंदुस्तान में कम से कम क्या होता है कि भविता वगराप इतना जोर हो जाता है कि historical authenticity को छोड़ दिया जाता है ये काम कितना मुश्किल होता है डायलॉग के बारे में दाराब बताएंगे पर जो बात कर रह producer और production designer उनको भी जाता है क्योंकि budget होती है फिल्म की हम कभी भी फिल्म के बारे में ऐसे discuss नहीं कर सकते हैं कि budget ही नहीं बज़ेट के constraint में ही सब कुछ होता है तो जो producers हैं उन्होंने बहुत मेहनत किया इस चीज़ पे कि एक एक रुपिया spend after a lot of thought की production design जिसके दो पहलू है उसके बारे में मैं बात करता हूँ वो बेखुभी निवाया जाए फिर्स्ट ये है locations locations क्योंकि इंडिया में उतने उतनी आसानी से heritage locations में shooting permissions मिलते नहीं तो South Bombay के heritage locations में हम जो shooting करना पड़ा उसके लिए producerों को भी बड़ा हाथ है उसके अलावा how to क्योंकि वो सारे locations बदल चुके हैं उसमें बहुत सारे modern elements हैं तो उसमें modern elements कैसे निकाला जाए और period elements कैसे डाला जाए ये CGI VFX studio का काम है तो इन सब चीजों में as a director I can do only as much as producers support me क्योंकि ये infinite है in terms of budget तो producerों ने totally committed support दिया इस चीज़ को लेकर कि try and create as authentic 1942 Bombay as possible तो production designer और producerों का भी श्रे है इसमें भाशा को लेकर दराब आपके उपर मतलब जो ये film आप लिख रहे थे या आज के दर्शक के लिए लिख रहे थे भाशा उस दौर की थी हिंदुस्तानी का आपने काफे इस्तेमाल किया है इसमें जो पूरी भाशा है वो हिंदुस्तानी भाशा है आपको लगता है कहीं से आपको ये लगता है कि सिनेमा जिस तरह से भाशा को लेकर खेल रहा है हमारी भाशा की बरबादी में सिनेमा का भी अपना रोल है या हमारी भाशा की बरबादी से सिनेमा में भाशा की बरबादी है तो एक जो मेरे पर इल्जाम है यहां पर यह है कि मैंने कुछ हिंदी के शब्द यूज किये हैं और कुछ लिश्ट उर्दू के शब्द यूज किये हैं तो मैं और कनन स्ट्रगल कर रहे थे कि कैसे इसको डील किया जा इस भाश्रव के साथ तो हमने डिसाइड किया कि लोहिया जी की स्पीचिस जो है उनको श्कड़ी किया जैसे बुलजार साब अचसर ऐसा करते हैं कि वो स्क्रिप्ट फड़ते हैं और स्क्रिप्ट में से कुछ अलफाज लेने थे और फिर उनको अपनी पोईट्री में यूज करते हैं तो वो जब उस दुनिया के हो जाते हैं लोहिया जी का ये अगर जो भी इंट्रिस्टेड हैं वो यूट्यूब पर जाके देख सकते हैं उनका एक बहुत मफसूस अंदास का बात करने का कि वो कभी बिलकुल हिंदी में बात कर रहे होते थे जो की सैंस्क्रिताइज हिंदी है और एकद तो ये दोनों जबाने एक हैं और हम इस तरह से हुआ ये है कि लोगों को अब आप इमाजिन करिये कि एकाई के उपर प्रॉब्लम कि तुमने इकाई शब्द यूज कर दिया मैं इस बात सी मैं जैकुनों तैला हुए आप भी नौस में तैला हुए इकाई इतना इतना यू प्रॉब्लम है तुछ मैंने इक और चीज़ दियानाइस कर दिने के हमें आप इन सीगों को इग्णोर करना परेगा सब्सक्राइब बिलकुल जिन्हों को भाशा की समझ नहीं है जिन्हों को पता ही नहीं है कि वो क्या बात कर रहे हैं तो मंग्रेजी के अंतर लिख रहे हो तो मगर दिल्ली या बंबई के अंदर के पॉर्ष राकों में बैठके अपने लाप्टॉप के ऊपर ये पिक्चर देख रहे है और तुम्हें समझ में नहीं आ रही ना तो एक काम करो अंग्रेजी के सब्टाइटल लॉन कर लो क्यों क्यों कि तुम ये सब करते हो जब नहीं पुछता था कि या जैसे में जैकपूर में अशन पॉन कर लेता था कि तुम्हें ये शब्ध अजीशा तो नहीं हो रहा है ये शब्ध और उनको सबक्र आया तो मैं कौमन जो हमारी जलता है उसको सब्ट करने की कोशिश कर रहा था इसके अंदर अगर आप अंग्रे लेकर आप इस समझह नहीं आ री, वो आपकी प्रॉबलम है, सब्टाइटल टून आप रहे हुए अच्छा आखरी सवाल के तरफ चल रहा हूं और दोनों से आपका ये सवाल है कि फिल्म है इतिहास की लेकिन बनी है आज की और कुछ इस तरह से बनी है कि आज के सवालों को भी एड्रेस कर रही है और बहुत कायदे से एड्रेस कर रही है चाहे वो कमिनलिजम का सवाल हो चाह है फिर कैपिटलिसम का अपने तरीके से सवाल हो यह सारी चीजें इसमें कहीं न कहीं से आ रही हैं तो नश्चित रोप से कुछ भी यूँ ही नहीं होता यह सब वेल थाठ होगा कि उशा महता के कहानी के माध्यम से आज के सवालों को भी थोड़ा बहुत address किया जाए या फिर history से क्या सीखा जा सकता है ये लोगों को बताया चाए और शायद इसी लिए इसको agenda फिल्म वगरा वगरा लोग कह रहे हैं आप भी share करते हैं कभी कबार मैंने भी यहां वगरा यहां देखा है तो सवाल ही नहीं है यह बस इतनी सी बात है कि मैं चाहता हूँ इस पर आप अपनी बात रखें आप दोनों लोग करन आप बोले बोड़ा बहुत जित्ता बोलना फिर मैं बोलूँगा नहीं बात यह है कि अगर हम आधूनिक इतिहास लें तो the most inspirational time has been the time of the freedom struggle under the leadership of महात्मा गांधी महात्मा गांधी पर जब की छड फेंका जाता है तो मुझे बहुत बुरा लगता है क्योंकि हम यह कभी नहीं बूल सकते हैं कि महात्मा गांधी और बुद्ध यह दो ही दो शक्सियत हैं जो पूरे दुनिया में लोग inspiration लेते हैं when it comes to political protest महात्मा गांधी when it comes to spiritual growth बुद्ध तो महात्मा गांधी is so important to world history he his ideas will be forever relevant and especially relevant to me तो फिर वो फिल्म के हर सीन में जहां जहां आइडियोलोजी डिसकस होता है वो हर सीन में बाहर आता है याद रहा है जी मेरे लिए थोड़ा सा ये मामला मुख्तलिस था जो मैं लिख रहा था तो मैं बहुत conscious था उस दुनिया के बारे में जो दुनिया में मैं जी रहा हूं और मैं जिन्दा हूं और हमें ये भी दिख रहा था जैसे ऐसे हम रिसर्च कर रहे थे कि दुनिया में जो इशूज है वो ज्यादा बदलते हैं नहीं असल में टेकनालोजी और साइंस चीजों को बदल जरूर देता है थोड़े सी आपकी जिन्दगी कर्मीनियंट हो जाती है थोड़े से लेकिन जो इशूज है वो बदलते न आगता है अजया जो बand बनते रहते हैं transcellobei आजादी के जो दीवाने है उनको बांध तोड़ने भी पढ़से इसार है यजा बेल्सॉण को पूलते जो बांध पोड़े पत यह थीमाटिक था हमारी पिक्चर का मेरे जी जो भी बांध आजादी पर बंदेगा चाहे चोता हो चाहे बड़ा हो आप एनीकट कहले उसको यहां छोटी नदियों पर एनीकट बना देते हो लिकिन हम तोड़ेंगे उसको क्यों क्योंकि हमें आजाद लोग पसंद हैं हमें आ एसाइडिया को और वह आप लगातार देखेंगे अपने पादर के साथ अपने बॉइफरेंट सो कॉलड बॉइफरेंट के साथ अपनी जिंदगी की चॉइस के साथ और पिर अंग्रेदों के साथ लगातार ये चॉइस बना रही है कि जो भी चीज इस नदी के प्रबाह को तोड़े गी या रोखे गी मैं उस बांट को तोड़े हूँ यही हमारा लाज़र कीमाटिक था हमने वही बात कही है जो कि आप लोगों के साथ है सिनेमा हाल में क्यों नहीं है फिल्म मुझे लगता है मैं जितने दोस्तों से सिनेमा के मिला हूँ सबको सबके लिए फॉस प्रायटी वो बड़ा वाला हाल होता है ठीक है बाकि सारा कुछ आ गया लेकिन उस बड़े वाले हाल में अपने किये को देखने का अपना मज़ा होता है मैं समझ सकता हूँ इस चीज़ को हम लोग जैसे लोग किताब देखने का जो मज़ा होता है कहीं और नहीं होता है तो आपके लिए वो सिनिमा की स्क्रीन है जहां पर आप लिखते हैं तो वहां यह फिल्म क्यों है यह फिल्म का जो डेवलपमेंट है वो उस जमाने में हुआ जब कोविड आया था कोविड के बाद कोविड के बाद OTT जो प्लैटफॉर्म्स हैं वो ठीक है और इस फिल्म की बजेट बाई सर्टन स्टैंडर्ड्स काफी बड़ी बजेट है ठीक है तो उनको लगा कि क्योंकि अभी है ना अभी पठान सिनिमा के बाद confidence in theatrical business फिर से आ गया है तो ये फिल्म अगर आज development में होती तो लोग सोचते प्रोड्यूसर सोचते नहीं यार इसको पहले थियाटर में लगाते हैं पर उस जमाने में थियाटर बहुत लोग नर्वस थे थियाटरिकल रिलीज पर तो पहले से फिर planning हो गई कि इसकी recovery best होती है क्योंकि आप ये OTT platform के नजरिये से देखिए वो क्या करते हैं कि film only on OTT इसका मतलब ये है कि इस picture को देखने के लिए और subscribers जुडेंगे और उनका revenue बड़े बड़े बड़ अगर फिल्म पहले थियाटर में आ चुकी है तो to become subscribers just to see this film वो होगा नहीं क्योंकि जिनको picture देखना है उन्होंने थेटर में दो देखी लिया होता है और existing subscribers ज्यादा तर देखेंगे उसको टीटी बिजनेस model की वज़े से यह हुआ है नो अधर बीस ऑल्सों यह original Amazon product है इसका कभी release होने का यह ही नहीं हुआ था अगर आप देखेंगे ने तो starting में आता है original Amazon movies तो यह मतलब आप नर्म से इस बात को लेगे कि यार यह picture कभी release ही नहीं होगी हमें तो पहले दिन से मालम था but that is the thing हमें सब को पता था कि यह ऐसा ही होगा तो ऐसा नहीं समझा जाएगी यह release नहीं हो रही थी तो Amazon पर आईगे actually यह कभी release होनी नहीं थी इसमें यह picture ही Amazon की है उनका ही प्रोडक सकते हैं इस फिल्म के कुछ characters हैं जो इतिहास में थे या नहीं थे मुझे नहीं पता क्योंकि ऐसे characters के बारे में इतिहास में बात नहीं होती है लेकिन मैं आप से share करना चाहता हूँ इसमें एक police का officer है middle level का officer है जो करता काम तो अंग्रेजों के लिए है लेकिन क्रांतिकारियों को उशा महता को रामनोहर लोहिया जैसे लोगों को चुप चाप कुछ ऐसी information पहुँचा देता है जो उनके काम की होती है अब ऐसे characters पर नामली किसी का ध्यान नहीं जाता है ऐसे character का नाम भी नहीं होता समाज में भी ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे काम करने वाले लोग होते हैं जिनका कहीं नाम नहीं होता जिनका कोई इतिहास नहीं होता पकड़े जाएं तो सजा जरूर उनको मिलती है हम आप और हमारे जैसे तमाम सारे लोगों के लिए बेहस जरूरी है ये छोटे छोटे इलिमेंट बन पाना हीरो सब नहीं होते लेकिन एक हीरो अकेला कभी नहीं बनता और ये फिल्म सबसे बड़ी बात यहीं बताती है चाहे उशा महता के साथ रहने वाले वो दो युवा हों चाहे वो सरदार जी हों जो शहीर होते हैं उशा महता और रीडियो को बचाने के लिए या ये पुलिस वाले हों ये बताती है कि आजादी की लड़ाई या कोई भी बड़ी लड़ाई किसी एक आदमी के सिर्फ नही देती हैं और communication एक ऐसी चीज होती है जिस पर हर सरकार अपने तरीके से नियंतरन करना चाहती है कि हमारे खलाफ ये चीजें ना जाएँ और पड़े सरकार भी वैसा ही नियंतरन कर रही थी और जब नियंतरन की कोश्चें होती हैं जब आजादी चीनने की कोशिश होती है तो किसी एक हीरो के बरोसे वो लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती उसके पीछे पूरी जनता आती है और इसलिए जब 1942 में हिंसा के शिकायत महत्मा गांधी से की गई तो उन्हों टीवी पर जहां भी देख सकते हैं इस फिल्म को देखिए और खास तोर पे हमारे दौर के जो युआ हैं आपके घर के जो बच्चे हैं उनको जरूर ये फिल्म दिखाईए मेरी बेटी ने ये फिल्म देखने के बाद कहा था I was waiting for such a movie इस तरह के सिनेमा के लिए मैं इंतजार कर रही थी ऐसी सिनेमा कभी कभी बनती है जरूर देखिए और बहुत शुक्रिया आप दोनों लोग हमारे साथ आए और इतनी डिटेल में बात की बहुत शुक्रिया थांक यू सो मच शूर जी